हेलो प्रेंट्स वेल्कुम टुमाय शरी रसोई आज मैं आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़िदार सब्जी की रेचिपी शेयर करने वाली हूँ इस सब्जी को आप रोटी पराटे चपाती किसी के साथ भी सब्कूर सकते हैं सब के साथ ये बहुत ही अची लगती है अगर आप एक बार ये सब्जी बना लेंगे तो आप बार बार इस सब्जी को जरूर बनाना चाहेंगे क्योंकि इस सब्जी है ही इतनी तेस्ति अगर को नोटिमेशन आपको समय पर मिल जाए और प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें आप तोगों के लाइक मेरे लिए बहुत ज्यादा माइने लगते हैं और मुझे आगे वीडियो बढ़ने के लिए इंस्पायर करते हैं पालक आलो की बहुत ही टेस्टी और बहुत मज़ेदार सब्जी बनाने के लिए मैंने लिया है यह पालक के प्यूरी और यह आधी किलो पालक था जिसको मैंने अच्छे से डंटल और घास बीन कर उसकी ब्लांच किया और उसके बाद उसकी प्यूरी बना ली आधा कप हरी मटर के दाने दो मीडियम साइज की आलो जिने हलका सा बाइल करके और मैंने डीप प्राइ कर लिया है इससे सब्जी का टेस बहुत ही अच्छा हो जाता है दो मीडियम साइज की प्याज जिसे मैंने क्रेश किया हुआ है दो टी माटर की प्यूरी दस बारे काजू दो टेबल स्पून देसी गी पालक की सब्जी का टेस देसी गी से ज़्यादा अच्छा आता है थोड़े से लिये हैं खड़े मिसाले जिसमें मैंने पांचे काली मिर्च और चार पांच लॉंग ली है दस बारे कालिया लैसुन की जिने क्रश किया हुआ है नमक टेस के हिसाब से एक टी स्पून लाल मिर्चे क्योंकि हम इसमें गरम मसाले भी जालेंगे और थोड़े से होल मसाले भी हैं एक टी स्पून जीरा एक टीबल स्पून धन्या पाउडर आधर टी स्पून अमचूर पाउडर आधर टी स्पून गरम मसाला और दो टेबल स्पून यूज करेंगे फ्रैश मलाई बिना पनीड के पालकालू की यह बहुँट इस्टी सबजी बनाना अब शुरू करते हैं अच्ञधा में पादमें से सब्साइअ अच्ण शूब गया लिख़ाई एक पा मिकम कुमिंगे Confederacy पादमें शूब्साइथ सब्साेतः था लाड़क रिचिसाया कोई बस नहीं के सब्सक्राइटम, एक हम ठोपने हाँ मैं एक निट तक भून लिया है और फ्लेम पुल मीडियम रखाए बास इसके बास हम यह काजू कल दढ़ Après उदut eran कंछ को 아니야 प्राइब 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 टिमाटर को डाले में मुझे करीब एक मेट हो चुका है अब इसमें नमक डाल देंगे लाल मिर्चे नाल देंगे धनिया पाउडर और हम सब्सक्राइब देंगे अब। सब्सक्राइब पैर नमक जुआए नमक रगीम को अधनी वाँ को अगरीम सब्सक्राइब टेस्ट तो हम फ्लेम पर इसे हम जब तक बूने झाए जूँ तक कि इसमें फ्लेम को घी डाला था भी टाल दिखाई ने लगे और फ्लेम को हाई रखेंगे और मैंने मसाले को चार से पांच मेर तक अच्छे से बून लिया है और आप देख सकते हैं कि जो अब दिखाई देने लगा है यानि मसाला हमारा भून कर तयार हो गया है बस अब हमने जो मतर लिती ये डाल देंगे मतर को मैंने पहले से उबाल के रखा है इसमें हमाई सब्सक्राइब बहुत ही जहट पड़ मिन करते हैं आलू भी प्राइब हुए है दॉनो को मिक्स कर देंगे और इसी समय हम इसमें ये फ्रैश मलाई डाल देंगे इसके बाद में लास में हम ये पालक की प्यूरी डाल देंगे और अच्छा से उबालाने देंगे ये हम चूर पाउडर भी डाल देंगे और अच्छा से मिक्स कर देंगे पालक की सब्सक्राइब को हम बहुत ज्यादा नहीं उबालेंगे ज्यादा बालने से पालक का रंग जोन खुराब हो जाता है अगर आप सब्झी को थोड़ा पतला रखना चाहते हैं तो आप पानी मिला सकते हैं और इसमें से बहुत अच्छी कुछ घूच्च्चर भी देख सकते हैं कि इतना अचा है और बहुत ही टेस्टी हमाली ये सब्झी तयार हो गया है अब घरस के फ्ल थोड़ी सी फ्रेश क्रीम से हम इसकी गार्णिशिंग कर देंगे और हमारी बहुत ही टेस्टी यह पालक आलू की सब्जी बरकर तयार हो गई है आप इस सब्जी को रोटी पनाठे चपाती यह चावल किसी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं यह सबी के साथ खाने में बहुत यह तरीक अगर आपको चलगी तो प्लीज लाइक करें फ्रेंड और प्रप्री के साथ शियर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज मेरे वीडियो को लाइक जरूर करें झाल